नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Happy Foods की एक नई वीडियो में। मेरा नाम है संदीप यादव। दोस्तों, आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे लहसुन को लेकर और जानने की कोशिश करेंगे कि लहसुन के कितने फ़ायदे हमें प्राप्त हो सकते हैं। दोस्तों, जो लोग कोलेस्ट्रॉल से पीड़ित हैं, हार्ट संबंधी प्रॉब्लम है या किसी को गैस संबंधी प्रॉब्लम है, तो वो लहसुन का सेवन करता है, लहसुन की कलियों का सेवन करता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानते हैं कि लहसुन के क्या-क्या फ़ायदे हमारे शरीर को हो सकते हैं। दोस्तों, अगर कहा जाता है कि खाली पेट आप सुबह उसकी दो कली पानी के साथ इंटेक करेंगे, उसका सेवन करेंगे, तो उसको तमाम लाभ आपको प्राप्त होंगे। जैसे कहा जाता है दोस्तों, इसमें संक्रमण रोधी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। वो लोग जिनको कोई भी संक्रमण हो, खांसी हो, जुकाम हो, वो इसका सेवन करके इससे निजात पा सकते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, यानी कि इसमें सूजन रोधी गुण पाए जाते हैं, जो तमाम तरह से आपके ऑर्गन्स में किसी भी तरह की स्वेलिंग आती है तो उससे राहत मिलेगी। मांसपेशियों में, जोड़ों में कहीं दर्द होता है तो इसके तेल की अगर मालिश करेंगे तो उसमें आपको राहत प्राप्त होगी। दोस्तों, इसमें ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो आपके ब्लड में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को, यानी कि एलडीएल को ये कम करने का काम करते हैं। अगर आप सुबह उठते ही पानी के साथ दो कलियां चबाकर खाएंगे, या जो लोग चबा नहीं सकते, इसका टेस्ट कुछ तीखा होता है, तो अगर पानी के साथ सिंपली इसका इंटेक आप करेंगे तो ये आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करने का काम करेगा। साथ ही साथ वो लोग जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, ये आपके ब्लड प्रेशर को कम करने का काम करेगा। दोस्तों, इसी के साथ साथ ये एक बहुत अच्छा ब्लड प्यूरीफाई है। अगर आप इसका नियमित सेवन करेंगे तो ये आपके ब्लड को प्यूरीफाई करने का काम करेगा। और इस साथ ही साथ जिन लोगों का ब्लड गाढ़ा रहता है, जिसमें एक तरह से कह सकते हैं कि थक्के जमने जैसी प्रॉब्लम होती है या थक्का जमता है, जिसकी वजह से हार्ट अटैक जैसी समस्या आ सकती है आपको, तो आपको ये निजात दिलाने का काम करेगा, आपके ब्लड को ये पतला करने का काम करेगा, उसमें ये फ़ायदा पहुंचाएगा जिनके ब्लड में गाढ़ापन पाया जाता है। साथ ही साथ दोस्तों, अगर बात करें इसके अन्य फ़ायदे की, तो ये आपकी आंतों के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। आंतों में जो ख़राब बैक्टीरिया होते हैं ये उनको समाप्त करता है और साथ ही साथ जो अच्छे बैक्टीरिया होते हैं ये उनको प्रमोट करता है, यानी कि उनके प्रोडक्शन में, उनको पैदा करने में आपके शरीर में हेल्प करता है। तो दोस्तों, बहुत फ़ायदे हैं लहसुन के अगर आप नियमित रूप से सेवन करेंगे। अन्य फ़ायदे की बात करें दोस्तों, इसमें साथ ही साथ एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, यानी कि आपको कैंसर के रिस्क से बचाने का ये काम करेंगे।
अगर अन्य फ़ायदे की बात करें दोस्तों, ये किडनी के लिए भी प्यूरिफाई होता है। वो लोग जिनकी किडनी में प्रॉब्लम है, अगर आप नियमित रूप से लहसुन का सेवन करते हैं तो ये आपकी किडनी को डिटॉक्स करने का, यानी कि उसको क्लीन करने का काम करेगा। साथ ही साथ वो लोग जिनको यूरिन इन्फेक्शन जैसी प्रॉब्लम है, अगर आप इसका लंबे समय तक सेवन करते हैं तो इस तरह की समस्या से आपको ये निजात दिलाएगा। जितनी भी यूरिन के इन्फेक्शन संबंधित है या किडनी के स्वास्थ्य को लेकर है, ये उसमें आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। साथ ही साथ जैसे मैंने बताया, इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। ये आपके लीवर के लिए, किडनी के लिए या अन्य ऑर्गन्स के लिए, आपकी मसल्स में या कहीं भी स्वेलिंग या कोई इस तरह की समस्या हो, उससे निजात दिलाने का ये आपको काम करेगा। दोस्तों, अगर अन्य फ़ायदे की बात करें, महिलाओं में ख़ासतौर पर एस्ट्रोजन एक एज के बाद जो एस्ट्रोजन है, फीमेल हार्मोन है, जो उनके लिए बेहद आवश्यक होता है, उसमें कमी आती है। अगर आप इसका नियमित रूप से सेवन करती हैं वो महिलाएं जिनमें एस्ट्रोजन की कमी है, तो ये आपके हार्मोन्स को बढ़ाने का काम करता है, यानी कि आपके एस्ट्रोजन के लेवल को ये बूस्ट करने का काम करेगा। दोस्तों, अन्य फ़ायदे की बात करें, ऐसे लोग जिनकी आँखों में, कानों में कोई इन्फेक्शन होता है तो ये उसके लिए भी फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें जिंक की मात्रा बहुत अच्छी है। साथ ही साथ विटामिन सी की मात्रा अच्छी है, जो आपका इम्यूनिटी बूस्टर भी है। और तमाम तरह के आपके संक्रमण, जितने भी नाक, कान, आँख के संक्रमण अगर आपको होते हैं तो उससे ये बचाने का काम करता है। तो दोस्तों, लहसुन अपने आप में बेहद फ़ायदेमंद है अगर आप इसका सेवन करते हैं। इसका सेवन करने के तमाम तरीके हैं। सुबह उठ के खाली पेट पानी के साथ इंटेक कर सकते हैं, या सुबह के समय पानी के साथ अगर आप इसका सेवन नहीं कर सकते तो इसकी चटनी बनाकर अपनी दाल सब्जी में इसको डालकर या सैलेड के रूप में इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका सेवन कर सकते हैं और इससे मिलने वाले स्वास्थ्य लाभ का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, ये कुछ कंटेंट थे लहसुन को लेकर। अगर आप भी कुछ जिन तरह की समस्याओं को निजात दिलाने की बात मैंने की है उससे ग्रसित हैं या कुछ प्रॉब्लम आपको आती है तो आप लहसुन का सेवन करते हुए उनका स्वास्थ्य लाभ ले सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो का कंटेंट था। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। नमस्कार।